हेलो नमस्कार सभी विद्यार्थियों का उत्कर्ष क्लासेज के इस सबसे बड़े डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का तहे दिल से और खुली बाहों से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मैं जीएल चौधरी आज के सेशन में बात करने वाला हूं पंद्रह दिन में jet को कैसे करें सेट उत्कर्ष के साथ मिलकर के। तो देखिएगा अब आपके इस jet के यानी कि पंद्रह दिन बाकी है और पंद्रह दिनों में किस प्रकार से तैयारी करें, क्योंकि जैसे जैसे दिन नज़दीक आते जा रहे हैं आप अपनी पढ़ाई से कहीं ना कहीं ऐसे लगता है कि मुझे कुछ याद नहीं है, मैं विचलित सा हो रहा हूं, पढ़ाई में मन सा नहीं लगता है। देखिएगा ये कहावत और ये बात वैसी ही है जिस प्रकार से गिलास भरने के बाद में पानी डालने पर उससे पानी बाहर निकलने लग जाता है, तो उसी प्रकार से सिचुएशंस अब है, क्योंकि आपने लंबे समय तक जिसको कह सकते हैं jet की पढ़ाई की है, आप फाउंडेशन बैच में रहे, आप क्रेश कोर्स में रहे, आप टारगेट बैच में रहे, तो आपको बहुत कुछ पढ़ाया गया है और आपने अपने व्यक्तिगत स्तर से भी बहुत कुछ पढ़ा है और इसलिए वो चीज़ें आप सभी को याद हैं। इसलिए अब आपको ऐसे लगता है कि मुझे कुछ नहीं आता या मैं क्या करूं, तो अब आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। कुछ बातें हम करते हैं और हम जानने की कोशिश करते हैं कि किस प्रकार से हम और अच्छा कर सकते हैं इन पंद्रह दिनों में और उत्कर्ष आपके लिए क्या कर सकता है और क्या करने वाला है और क्या किया है। तो देखिएगा, आपको सबसे पहली जो मुख्य बात आपके लिए है कि आपको आपके स्वयं के ऊपर सबसे ज्यादा विश्वास होना चाहिए। पहली चीज, आप स्वयं जिसको कह सकते हैं स्वयं पर पूर्णतः विश्वास रखें, स्वयं पर पूर्णतः विश्वास रखें, ये ध्यान रखना, पूर्णतः विश्वास रखें। क्यों? क्योंकि जब तक आपका विश्वास आपके साथ है तब तक आपकी तैयारी में किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं है। जब जब आप अपना विश्वास डगमगाएंगे, जब जब आप अपने विश्वास को खोने की कोशिश करेंगे, तब तब आपको ये फील होगा कि मुझे कुछ नहीं आता। लेकिन ध्यान रखना, एग्जाम में विश्वास ही बहुत बड़ा महत्वपूर्ण रोल अदा करता। आपने पढ़ा तो बहुत कुछ है, लेकिन उस एग्जाम में आपके 120 मिनट कैसे निकलेंगे ये बहुत मायने रखता है। इसलिए विश्वास सबसे बड़ा हथियार है। इसके बाद जो आपको आपके गुरुजनों ने जिस भी जगह, जिस भी प्लेटफॉर्म पर, जैसा भी, जिस प्रकार से भी अपनी पूर्ण शिद्दत के साथ पढ़ाया है, उस पर आप विश्वास रखें इस चीज का। जो आपने पढ़ा है, ठीक है, आपको जो पढ़ाया गया है, जो पढ़ाया गया उस पर विश्वास रखें, ठीक है, उस पर आप क्या रखें, उस पर आप विश्वास रखें। इसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैंने पढ़ा है, जो मैंने पढ़ा है वही से सवाल आएंगे। इसका मुख्य कारण यह है क्योंकि आप लोगों ने सिलेबस पढ़ा है और आपके गुरुजनों ने आपको सिलेबस, आपको पाठ्यक्रम ही पढ़ाया है, इसलिए सवाल वही आएंगे, ये ध्यान रखना। चौथी और जो मैं हमेशा से ही कहता आता हूं ये बात, जो मुझे नहीं आता, जो मुझे नहीं आता, नहीं आता वो किसी और को नहीं आ सकता, वो किसी और को, और को नहीं आता। इसका मतलब आउट ऑफ सिलेबस कोई क्वेश्चन आ गया तो उसका आपकी मेरिट पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला, तो इसलिए वहां पर व्याकुल नहीं होना, घबराना नहीं है कि साहब मुझे नहीं आया, मुझे नहीं पढ़ाया गया। कई बार कुछ चीजें, कुछ बातें निश्चित रूप से आउट ऑफ सिलेबस पूछी जाती है, लेकिन उनको लेकर के आपको कभी घबराने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, ये ध्यान रखना। तो विश्वास, इसके बाद में आपने जो पढ़ा वही आएगा, किसी और को लेकर के चिंतित नहीं होना है। अपना इस समय शेड्यूल जिसको कह सकते हैं, एक शेड्यूल आपका होना चाहिए। पंद्रह दिन बहुत महत्वपूर्ण है। तो आपकी दिनचर्या जिसको कह सकते हैं, इस दिनचर्या का एक एक पल आपको पता होना चाहिए कि दिनचर्या कैसी है। सुबह से उठ, सुबह उठने से लेकर के रात को सोने तक आपको प्रत्येक समय का मैनेजमेंट करना पड़ेगा। समय पर टाइम पर उठें, समय पर सोएं। इन दिनों में आपको अपनी नींद भी पर्याप्त लेनी है, ये ध्यान रखना आपको, ताकि दिमाग पर ज्यादा प्रेशर क्रिएट नहीं हो। और इंपॉर्टेंट बात, अब आप ज्यादा से ज्यादा देखिएगा बात किस पर करें, आप रिवीजन सबसे ज्यादा करें, ये ध्यान रखना आपको। आपका मुख्य फोकस किस पर होना चाहिए, रिवीजन आपका लक्ष्य होना चाहिए, ये ध्यान रखना, ठीक है, रिवीजन लक्ष्य हो। और इस रिवीजन के तहत अगर मैं बात करूं तो देखिएगा इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक्स एटलीस्ट आप कम से कम ये कोशिश करें कि कम से कम आप तीन बार इन्हें पढ़ लें, ठीक है। आपको विभिन्न जिस भी प्लेटफॉर्म से आप पढ़ रहे हैं, जैसा भी आप पढ़ रहे हैं, आपको सिलेबस पढ़ाया गया है, कुछ रह गया है वो कवर हो जाएगा। किसी भी स्थान की बात अगर हम करें तो अगर कुछ भी रह गया तो वो आपका कवर हो जाएगा। लेकिन क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक्स जो आपके हैं उन्हें आप येन केन प्रकारेण हूबहू पढ़ने की कोशिश करें। कम से कम आपका टारगेट हो कि तीन बार मैं कम से कम पढ़ूं। और अब इस समय आपका टारगेट ये होना चाहिए पर डे का कि मैं पर डे इन पंद्रह दिनों में अगर पर डे जिसको कह सकता हूं बायो और केमिस्ट्री, इन दोनों के आप पर डे डेढ़ सौ डेढ़ सौ जिसको कह सकते हैं एमसीक्यू आप सॉल्व करें। आप ऐप के माध्यम से करें, उत्कर्ष के ऐप में आप जुड़े हुए हैं तो उत्कर्ष के ऐप में आपके लिए जिसको कह सकते हैं डीपीपीज लगी हुई है, आपके विभिन्न प्रकार की टेस्ट सीरीज के माध्यम से टेस्ट लगे हुए हैं, उनमें आप क्या करें, अपनी प्रैक्टिस करें। उत्कर्ष के यूट्यूब पर आपको लगातार क्लासेज मिल रही है, पुरानी क्लासेज हैं, उनको आप लगातार अटेंड करें, तो कम से कम डेढ़ सौ क्वेश्चन तो आप इनके हल करें ही। इसके साथ ही एग्रीकल्चर, ठीक है, तो एग्रीकल्चर के आप क्वेश्चन कम से कम जिसको कह सकते हैं 200 एमसीक्यू पर डे आप सोल्व करें। पढ़ने के रिवीजन के अलावा मैं बात कर रहा हूं, पढ़ने और रिवीजन के अलावा आपको लगभग जिसको कह सकते हैं 200 सवाल आपके इसको कह सकते हैं इसके, और 300 सवाल केमिस्ट्री और बायोलॉजी के आपको सोल्व करने हैं, ये ध्यान रखना है आपको। इसके बाद में आप लगातार टेस्ट दें, जो आपके ऑल राजस्थान जैसे टेस्ट होते हैं वो लगातार दें। जैसे उत्कर्ष की इस समय एक टेस्ट सीरीज, आपको पता है कि उत्कर्ष की टेस्ट सीरीज आपके चल रही है, ठीक है, तो आप इस उत्कर्ष की टेस्ट सीरीज के माध्यम से क्या करें, टेस्ट जरूर दें आप, क्योंकि इन टेस्ट के माध्यम से जिसको कह सकते हैं, क्योंकि ऑल राजस्थान के विद्यार्थी इसमें रजिस्टर्ड है, तो आप अपने आप को ये सर्वाइव कर पाएंगे, ये देख पाएंगे कि मेरी स्थिति कहां पर है। तो इस समय रिवीजन बहुत मायने रखता है, एमसीक्यू बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है आपके लिए इस समय। तो आप अपने समय को मैनेज करें, एमसीक्यूज पर ज्यादा से ज्यादा ध्यान दें, ये ध्यान रखना है आपको। देखिएगा उत्कर्ष की टेस्ट सीरीज अगर मैं बात करूं, देखिएगा उत्कर्ष की जो टेस्ट सीरीज आपको इस समय दिखाई दे रही है, टेस्ट सीरीज jet की, ठीक है, jet की जो टेस्ट सीरीज है 2024 की, इस टेस्ट सीरीज में आपको 15 टेस्ट मिल रहे हैं और इन 15 टेस्ट के माध्यम से आप अपनी तैयारी को सुदृढ़ कर सकते हैं। और एक टेस्ट का मात्र जिसको कह सकते हैं 20 रुपए, तो 300 रुपए का ये टेस्ट सीरीज आप जिसको कह सकते हैं। और मैं पक्का विश्वास दिलाता हूं कि ये टेस्ट सीरीज देखना, जब रिजल्ट आपका आएगा तो आप निश्चित रूप से ये फील करेंगे कि इस टेस्ट सीरीज की आपके लिए बहुत उपयोगिता है। तो इस उपयोगिता को समझें आप। और अंत में पुनः बताऊं, घबराने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आपने बहुत अच्छे से मेहनत की है, बहुत आपने तैयारी की है, आपने समय को मैनेज किया है। बस अब बचे हुए समय में उसको और जिसको कह सकते हैं किस प्रकार से कंसोलिडेट कर सकते हैं, किस प्रकार से अपने आप को एकाग्र कर सकते हैं। कोशिश करें कि सुबह जिसको कह सकते हैं 5 से 10 मिनट, आधा घंटा आप व्यायाम करें, आप जिसको कह सकते हैं योग करें, इससे आपकी माइंड की कंसंट्रेट जो है एकाग्रता बढ़ेगी, और जब एकाग्रता बढ़ेगी तो पढ़ाई में मन लगेगा। पढ़ाई में मन नहीं लगे लेकिन फिर भी पढ़ना है, पढ़ाई की भूख नहीं है लेकिन फिर भी भूख आपको लगनी चाहिए, ये ध्यान रखना। ये वो समय है, इस समय को आपको समझना होगा, और अगर इस समय को आपने समझ लिया तो आने वाला समय आपको जिसको कह सकते हैं बहुत बेहतर तरीके से समझेगा।
तो इस jet को सेट करने के लिए लगातार प्रयास करते रहें, लगातार मेहनत करते रहें। एक एक दिन आपके लिए कीमती होने वाला है। और उत्कर्ष इस jet की इस एग्जाम को पूर्णतया सेट करने के लिए लेकर के आ रहा है आने वाले समय में शानदार, जानदार और धमाकेदार, जिसको कह सकते हैं महा मैराथन क्लासेज। तो उन महा मैराथन क्लासेज में हम आपको और भी सुदृढ़ जिसको कह सकते हैं करने का मौका देंगे। लेकिन फिर बताऊं अंत में कि उत्कर्ष की jet की टेस्ट सीरीज को चूके नहीं, और अगर नहीं जुड़े हैं तो आज ही जुड़े, क्योंकि इन 15 दिनों में आप उन jet के टेस्ट पेपर्स के माध्यम से अपने आप को बेहतर कर सकते हैं। तो आप सभी के अग्रिम भविष्य की आपके शुभकामनाओं के साथ आपको एक बार पुनः जिसको कह सकते हैं कि jet को सेट करने के लिए हम आपके साथ हैं। सभी विद्यार्थियों को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।